नमर्शकार माउद बाइजली मुद्रा सल्मान खान अपने चाहने वालों के कितने करीद हैं ये हर कोई जानता है जतनी शिदत से वो दुश्मनी निभाते हैं उतना ही प्यार वो अपने चाहने वालों से करते हैं इसी बीच सल्मान से जोड़ी एक ऐसी खबर सामने आई जिसे जानकर उनके फैंस भी मायूस हो जाएंगी दरसल सल्मान खान के जन्म से लेकर उनकी फिल्म मैंने प्यार किया तक एक शक्स हमेशा उनके साथ था आज वो भोपाल में गरीबी की जिन्दगी जी रहा है दैनिक भासकर की रिपोर्ट की माने तो ये शक्स सल्मान खान की फैमिली मेंबर की तरह उनके साथ रहा करते थे उनके यहां खाना बनाया करते थे इस शक्स का नाम है अख्तर मिया जिने सल्मान खान अख्तर चचा कहकर बुलाते थे आज एंसान भुपाल में गुड का ठेला लगा कर गरीबी की जिन्दगी जीने पर मजबूर और वो छोटे से कमरे में अपना जीवन यापन कर रहे अख्तर मिया की आखरी इच्छा है कि मरने से पहले उनकी एक बार सलमान खान से मुलाकात हो जाए हाला कि अब सलमान को पता भी नहीं है कि उनके अख्तर चचा जिन्दा है भी या नहीं दैनिक भासकर ने अपनी रिपोर्ट में ये भी बताया है कि बच्छपन में जिनके हाथों के आलू के पराटे खाकर सलमान खान बड़े हुए उस शक्स ने सलमान के जन दिन पर उनकी लम्वी उम्र की दुआ देने के साथ साथ अपने बीते दिनों को भी याद करते हुए कहा अख्तर मिया ने बताया कि जब सलमान खान का जन्म होने वाला था तो उस वक्त सलीम खान साहब आक्टिंग में व्यस्त थे इस वज़े से अख्तर मिया ही सलमान की मा को मुंबई से इंदौर लेकर आये थे सलीम खान राइटर बाद में बने उससे पहले वो आक्टिंग क्या करते थे सलमान के जन्म से उनके फिल्म मैंने प्यार किया तक अख्तर मिया उनके साथ थे लेकिन फिल्म मैंने प्यार किया के बाद वो भुपाल आ गया और फिर मुंबाई नहीं जा सके दैनिक भासकर से बातचीत में इस शक्स ने सलमान को लेकर कहा कि सबकी मदद करते हो आप इस गरीब को भूल गए खैर ये खबर जब सलमान खान को पता चलेगी तो वो इस पर किस तरह अपनी प्रतिक्रिया देंगे ये देखना वाकरी दिल्चस्प होगा वैसे आपका इस खबर पर क्या कहना है हमें कमेंट करके ज़रूर बता